श्री गनेशा या नमाहा नमस्कार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्थिति लेकर आती है इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़ तरह के परिणाम ला रहे हैं। परिणाम ला रहे हैं। प्यार जताने के लिए समय अनुकुल नहीं है। अपने परिवार से शादी के लिए अनुमती लेनी हैं। तो ये दिन ठीक नहीं रहेगा। थोड़ा सचेत रहे, शान्त रहे, जीवन को एंजॉय करने की कोशिश करते रहे। अगर स्वास्त की बात करें। तो स्वास्त के लिए समय अनुकुल नहीं है, कोई बड़ी परिशानी तो नहीं होगी। जो लोग पहले से बीमार हैं, उन्हें सेहत का ख्याल रखना होगा। सेहत से सम्बंदी चोटी मोटी परिशानिया इस समय में सता सकती है। और इस दिन चंदन या केसर कातिलग अपने माथे पर जरूर लगाए। हमारा स्वास्त काफी हद तक हमारी आदतों पर निर्बर होता है। अगर आप एक्जरसाइज योका करते हैं, सुबह टहलने जाते हैं, अपने स्वास्त के अंदरूर डायेट प्लान बना कर उसे अच्छे से निभाते हैं, तो सेहत से जुड़ी परिशानिया आने की संभावनाय काफी कम हो जाती है। और इम्मिनिटी बढ़ने से मोसमे बिमारियों का खत्रा भी नहीं सता था। तो दोस्तों खुद को स्वस्त रखनी की कोशिश जरूर करें, इस दिन हरे रंका इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है। दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है। कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है। इसलिए राशी फल को एक मारगदर्शन के तोर पर लिया जाए तो जादा अच्छ रहेगा।